सभी दोस्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। तो दोस्तों आज है संडे का दिन और जैसे कि हर संडे को शाम को सात बजे आपको हमारी वीडियो मिलती है हमारे चैनल पे। तो आज के लिए फिर नई वीडियो हाजिर है। तो बहुत लोगों के कमेंट आ रहे थे कि सर हम बरसात के समय कौन से प्लांट लगा सकते हैं और हमें nursery पे विजिट करवाइए। तो आज हम जा रहे हैं Jai Shiv Nursery पे, जहाँ पे हम आपको बरसात के प्लांट दिखाएंगे कि आप बरसात में कौन से प्लांट लगा सकते हैं और फ्लावरिंग फ्रूटिंग वाले हम दोनों तरह के आपको प्लांट दिखाएंगे। तो उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इसे subscribe करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको हमारी nursery की न्यू न्यू वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो फाइनल हम पहुंच गए हैं nursery पे। तो अब आपको एक एक करके प्लांट दिखाएंगे, उनके रेट बताएंगे। तो बरसात में आप ये प्लांट ले जा सकते हैं, जो कि पहले नंबर पे हमने रखा है जैस्मीन। इसकी खुशबू बहुत तेज़ होती है और 10 इंच के गमले में लगाएं तो बहुत अच्छे से चलेगा। चालीस रुपये प्लांट आपको मिल जाएगा। और इधर देखिए बैंगन के कुछ प्लांट हैं, तो ये जल्दी इसके सीड मिलते नहीं, तो आपको चालीस रुपये से पचास रुपये तक का ये प्लांट आपको nursery पे मिल जाएगा। तो आगे चलते हैं। तो दोस्तों बरसात के समय अगर आप फ्रूटिंग प्लांट लगाना चाहते हैं तो सबसे पहले आप लगाइए अनार। तो देख सकते हैं सामने आपके देखिए ये अनार के प्लांट लगे हुए हैं। तो हंड्रेड रुपीज़ का प्लांट है, छोटे से गमले में है, तो आप इन्हें भी लगा सकते हैं। आप बीस इंच के गमले में लगाएं तो आपका जो प्लांट है बहुत अच्छे से फ्रूटिंग करेगा। और दोस्तों इधर देखिए काफ़ी ग्रीन एकदम न्यू प्लांट अभी आए हैं। तो दोस्तों सबसे पहले नंबर पे हमारा एक बेल वाला प्लांट आता है जो कि मधुमालती है। तो दोस्तों मधुमालती का प्लांट आप जब भी अपने छत पे गमले में लगाना चाहते हैं तो छोटी पत्ती का लें, पचास रुपये प्लांट आपको nursery पे मिल जाएगा। तो इधर देखते हैं तो दोस्तों ये है अमरूद। तो दोस्तों मैं जो आपको फ्रूटिंग प्लांट बता रहा हूँ ये सब गमले में लगा सकते हैं। तो ये अमरूद देख सकते हैं, छोटा सा इस पे फ्रूट आ रखा है। तो आप जब भी कोई ऐसी वैरायटी आपको गमले में लगानी तो फ्रूटिंग देख के आप लें। तो ये आपको डेढ़ सौ रुपये प्लांट आपको मिल जाएगा nursery पे। तो इसमें फ्रूटिंग हो रखी है और आप बरसात के समय इसको लगाइए तो आपको अच्छे से फ्रूटिंग मिल जाएगी और आपका प्लांट जो है कि उसके मरने के चांस कम होंगे और आपका प्लांट जो है कि बहुत जल्दी फ्रूटिंग पे आ जाएगा। तो आप डेढ़ सौ रुपये का अमरूद का प्लांट ले जा सकते हैं। तो दोस्तों इधर है मोरपंख। तो आप देख सकते हैं आपके एरिया में इसको nursery पे क्या कहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो ये दोस्तों मोरपंख है जो कि सौ रुपये इसका प्राइस है और काफ़ी ग्रीन काफ़ी बड़े साइज़ का है। तो आपको ये दस इंच के गमले में मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छा मोरपंख है। तो इधर सिलोसिया आ गया है, तो आप देख सकते हैं पचास रुपये प्राइस है, कई कलरों में है, तो आप इसे भी ले सकते हैं nursery पे। इस समय बरसात के समय में ये आपको मिल जाएगा।
तो काफ़ी अच्छा प्लांट है और इसको आपको फुल सनलाइट में नहीं रखना है। तो दोस्तों गर्मियों की बात आए तो जैसे कि बोगनबिलिया की हम बात क्यों करें बगैर रहें तो बोगनबिलिया दोस्तों एक ऐसा प्लांट है जो कि बहुत ही तेज़ धूप को भी बर्दाश्त कर लेता है। तो अगर आप टेरेस गार्डन आपका है तो आप बोगनबिलिया ज़रूर लगाइए। दोस्तों ये प्लांट आपको nursery पे अगर आप पॉली बैग में लेते तो पचास रुपये और अगर आप गमले पे लेते हैं तो ये प्लांट आपको हंड्रेड से डेढ़ सौ रुपये वन फिफ्टी तक पहुँच जाएगा। तो आप देख सकते हैं काफ़ी डार्क कलर में मिल जाएगा और कई कलर आते हैं इसके, जैसे कि येलो, वाइट, पर्पल, कई कलरों में आपको बोगनबिलिया मिल जाएगा। तो काफ़ी खूबसूरत प्लांट है और अगर आपको ज़्यादा पौधों को टाइम ना दे पाते हैं तो ऐसे फ्लावरिंग प्लांट ज़रूर लगाएँगे। तो इधर चलते हैं दोस्तों, इधर देखिए बोगनबिलिया एक चाइनीज़ वैरायटी भी है, तो ये भी आप ले जा सकते हैं। तो दोस्तों nursery पे आप बरसात के समय जो जो मैं पौधे बता रहा हूँ आप इन पौधों को ले जाएं और आप अपने टेरेस गार्डन पे अगर इन पौधों को लगाते हैं तो आपका टेरेस गार्डन पे ये पौधे बहुत अच्छे से सरवाइव कर सकते हैं। तो दोस्तों अमरूद की एक और वैरायटी आती है जो गुच्छों में अमरूद लगते हैं, तो ये दोस्तों देख सकते हैं ये भी प्लांट डेढ़ सौ रुपये का है, तो आप इसे भी ले जा सकते हैं। जो प्राइस मैं बता रहा हूँ ये ऊपर नीचे होती रहती है, तो आप इस बात का भी ख्याल रखिए कि जब भी आप nursery पे आइए तो हो सकता है कि ये मैं वीडियो बना रहा हूँ आपको इस समय कुछ और प्राइस मिले। तो दोस्तों इधर देखिए मोस है, ये रोज़ मोस जिसे कहते हैं। तो दोस्तों ये प्लांट आप बास्केट में लगा सकते हैं और दोस्तों ये प्लांट आपको nursery पे बीस रुपये मिल जाएगा। तो इधर दोस्तों गुलदाब।
अगला प्लांट है दोस्तों हमारा सदाबहार। दोस्तों सदाबहार में कई कलर आते हैं और इस प्लांट की कुछ ज़्यादा केयर करनी पड़ती है। तो दोस्तों आप इस प्लांट को मिट्टी के गमले में लगाएं और फुल दिन की सनलाइट में रखें। इसे ओवर वाटरिंग प्लांट को ना करें, नहीं तो आपका प्लांट जो है बहुत जल्दी ख़राब होके मर जाएगा। तो आप इस बात का ज़रूर ख्याल रखें। इधर कोचिया है। कोचिया दोस्तों बहुत ही ग्रीन प्लांट है, तो आप इस प्लांट को ले जा सकते हैं। और ये प्लांट आपको nursery पे चालीस रुपये मिल जाएगा। काफ़ी ग्रीन प्लांट है, तो अगर आप अपने गमले में चार प्लांट भी अगर अपने टेरेस गार्डन पे लगाते हैं तो काफ़ी खूबसूरत लगता है ग्रीन प्लांट देखते हुए। तो काफ़ी धूप में ये बर्दाश्त करते हैं। तो इधर दोस्तों हमारा गुड़हल है, तो पचास रुपये प्लांट मिल जाएगा आपको गमले में। तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लग रही है, लाइक करें और इसे शेयर करें, subscribe करें। दोस्तों जल्दी nursery की नेक्स्ट वीडियो हम लेकर आएंगे संडे सात बजे, तो आप channel subscribe रखें। फिर मिलते हैं जल्दी।